तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने वाला हूं कि टाइपस ओफ मॉडम और वाट इस मॉडम लेखिए तो यह जो टेक्नो पॉइजन मेरा चैनल है वो तो टेक्नोलोजी और साइंस के केटेगरी का है मैंस में सिर्फ और सिफ टेक्नोलोजी से रिलेटेड टिप् यह सब शेयर करता हूं बट आज मैं एक ऐसे वीडियो शेयर करने जा रहा हूं तो आगे डिली लाइफ में बहुत यूजाती है बहुत लोगों को लगती है तो एकदम जैनुरली मैं एक चीज समझाते चलूँगा ताकि एक एक चीज एकदम अच्छे से समझ मैं एक एक च लगे और अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक मारिये और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा तो बढ़ते हैं आए कि मोडम की तरफ तो वाट इस मोडम तो मैं बताने वाला हूं कि मॉडम क्या है सबसे पहले मॉडम अब यह है कि सबसे पहले मॉडम को फुल फ चैनल के देट मैं आपको कुछ ताभी भाषा बिलकुल नहीं बताने वाला हूं एकदम इंजॉइमेंट के साथ इसको लीजे एक एक चीज आपको समझ में आएगी तो मोडियलर मेंस क्या होता है मोडियलर मींस होता है वो डिजिटल सिगनल से सबस्क्राइब करना वह होता है modulator means जैसे modulator means वो होता है जैसे digital single अगर इसको मिल रहा है तो वो analog single signals में इसको convert कर देता है और वो telephone line को बेचता है ठीक है telephone line के जरीए तो this process is known as इसको कहते है modulation modulator का नाम है modulator and demodulator so इसमें से modulator जो है modulation इसको हम बोलते हैं जो convert करता है digital signal को analog signal में तो अब हम पढ़ते है demodulator means that receiving modem converts analog signal into digital signals and the process is known as demodulation that means demodulator जो है वो receive करता है modem को मतलब modem जो है receive करते analog signal को receive करता है और उसको digital convert कर देता है digital signal में इस process को कहते है demodulation देखिए अब computer को हमको क्या समझ में आता है बाहर से नेटवरक रहता है की है analog narम नेट वरक को मिलता है auto robot ख़़시क फिल्डाइब थिक्राइब रहता है मरषी रहता है रोता पहलता है तो यहों जो मॉड़ी यह काम मोड़ी ये रहता है वह तो modem मतलब तो modem जो है बाहर के जो signal analog रहता है इसको digital में convert करके वो computer आपके पहुचाता है ठीक है और modulation का काम यह होता है जो अंदर से signal रहता है वो बहर करके transfer करता है इसको analog को digital में लेकर digital को analog में लेकर बस ही यह demodulator and modulator की process और and it also help us to transmit data from one computer to another computer using standard telephone lines बस यह audio है इसको पूरा सुन्येगा unfortunately video थोड़ी मतलब बन नहीं पा रही है तो इस वादे से पूरी audio बस आप सुनिये ठीक है तो transmission rate it includes how many bits per second a modem can transmit or receive मतलब यह transmission rate रहता है अलग-अलग मतलब कितने से speed से transmit हो पा रही है unlock की और इसकी speed the speed of a modem is determined by the modulation and demodulation standard इसकी speed की सेसाफ से चल रहा है modulator and demodulator आपका modem तो the rate at which a modem convert digital signal into analog signal and sends them over transmission media and modem चलिए आपको मैं पॉइंट यह सब बता दिया है it is measured in bits per second में BPS में ना पा जाता है इसकी speed जो है और different models are different speed अलग-अलग modem की अलग-अलग speed और थी जैसे समझ लिजे 24,000 BPS 24,000 bits per second 9,000 9600 BPS और 56 BPS ऐसे चलता रहता है modem को test किया जाता है digital connection से जैसे computer से भी test कर सकते है analog connection भी remote की modem से भी check कर सकते है तो अब हम आते है error control it was different methods to control error for अलग-अलग method होते है तो इसको छोड़िए अब हम आते है types of modem, modem कितने तरीके की होते है modem can be classified into three categories in terms of size and shape size and shape को लेके modem जो है तीन पार्ट में डिवाइड हुआ है external modem और internal modem और wireless modem सबसे पहले में बाट क्या आती है internal और external थोड़ा मतलब एक में हो जाते है और wireless थोड़ा अलग हो जाता है तो external और internal wireless आये बातचीत की भाशा में जान लेते है तो external modem वह होता है external modem is attached to the computer system with the help of COM1 or COM2 ports it is connected to the telephone valve jack by another cable next point and external power is supplied to it it is very easy to set up that means external modem जो attached रहता आप की computer system से COM1 और COM2 के ports से ठीक है और it is connected to the telephone valve jack by another cable कोई दूसरे cable से वो जो पोल रहते है वहाँ पे मतलब बिजली गज़े से पोल रहता है वैसे तो उससे connect रहता है तो वहाँ से signal मिलता है तो modem उसको change करता है बहुत असान इसका setup लगाना और कोई और एक external power इसमें supply होती है वो भी पोल की ठीक है जो modem है वो अंदर ही रहता है मतलब computer के यह अंदर external नहीं बहार से modem लगाना नहीं जरूरत नहीं इसकी chip में लगा रहता है मतलब बोडम बस और wireless modem यह main point इसको समझ लेगा wireless modem क्या रहता है wireless modem transmit data through air using unguided media unguided media क्या होता है unguided media वो होता है जो मतलब बिना कोई wire के बिना कोई बस ऐसे radio signal से ऐसे जो wireless रहता है उसको कहते है unguided media unguided media street of cable guided media मतलब guided media क्याते cable cable और को नहीं लगता है यह air मतलब इसकी transmit data तो it is also called radio frequency modem भी कहा जाता है they are designed to work with cellular technology and wireless local area network ठीक है these are not yet perfected but the technology is rapidly improving मतलब अभी इतना जादा perfect नहीं हो पाया है लेकिन आप तो जानते technology rapidly move कर रही है तो इसमें भी जल्दी आ जाएगा बस यही था अब telephone lines carry which type of signal किते तरह की telephone lines कौन से signal रहता है telephone line मतलब telephone line में कौन से signal रहता है digital analog जाएट सी बाद analog रहता है और modern जो है वह analog को digital करता है मतलब modulation करता है ठीक है और email is example of hard double x बस ही था ठीक है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा और वीडियो को लाइक कर दीजेगा अगर आपको अच्छी लगी तो thank you अगर लगी तो